एक समय गणित की प्राचीन दुनिया में ज्यामिति के नाम से जाना जाने वाला एक विशाल और अज्ञात क्षेत्र मौजूद था। इसके कई परिदृश्यों के बीच वृत्त सबसे मौलिक और आकर्षक आकृतियों में से एक था। विभिन्न सभ्यताओं के विद्वानों ने इसके गुणों पर विचार किया, इसके रहस्यों को समझने का प्रयास किया। प्राचीन ग्रीस में ईसा पूर्व पांचवीं शताब्दी के आसपास चियोस के गणितज्ञ हिप्पोक्रेट्स ने वृत्तों के गुणों का पता लगाना शुरू किया। उन्होंने पाया कि किसी भी वृत्त की परिधि और व्यास का अनुपात एक स्थिरांक होता है, जिसे अब हम पाई के रूप में जानते हैं। इस खोज ने वृत्तों को समझने के लिए आधार तैयार किया, लेकिन यात्रा अभी खत्म नहीं हुई थी। सदियों बाद एक और महान यूनानी गणितज्ञ यूक्लिड ने मंच संभाला। अपने स्मारकीय कार्य एलिमेंट्स में यूक्लिड ने वृत्त को परिभाषित किया और इसके कई गुणों का वर्णन किया। हालांकि यूनिट सर्कल की अवधारणा, एक यूनिट की त्रिज्या वाला एक सर्कल, अभी तक सामने नहीं आया था। हेलेनिस्टिक काल में त्रिकोणमिति के विकास ने नई अंतर्दृष्टियां लाईं। निकिया के हिप्पार्कस, जिन्हें त्रिकोणमिति के जनक के रूप में जाना जाता है, ने पहली ज्ञात त्रिकोणमिति तालिकाएं बनाईं। इन तालिकाओं ने खगोलविदों और गणितज्ञों को एक वृत्त में जीवा की लंबाई के साथ कोणों को जोड़ने में मदद की। फिर भी यूनिट सर्कल की विशिष्ट अवधारणा अभी भी उनसे दूर है। इस्लामी स्वर्ण युग की ओर तेजी से आगे बढ़े, जहां अल-ख्वारिज्मी और अल-बत्तानी जैसे विद्वानों ने गणित और खगोल विज्ञान में महत्वपूर्ण योगदान दिया। उन्होंने त्रिकोणमिति सहित ग्रीक कार्यों का अनुवाद और निर्माण किया। उनके प्रयासों ने गणितीय समुदाय को वृत्तों और कोणों की अधिक परिष्कृत समझ के करीब ला दिया। पुनर्जागरण के दौरान शास्त्रीय ज्ञान के पुनरुद्धार और नए विचारों के उदय के साथ यूनिट सर्कल की अवधारणा वास्तव में आकार लेना शुरू हुई। रेजियोमोंटानस और कोपरनिकस जैसे गणितज्ञों ने सरलता और स्थिरता के लिए वृत्त की त्रिज्या को एक इकाई में मानकीकृत करने के महत्व को पहचानते हुए त्रिकोणमितीय कार्यों का अधिक गहराई से पता लगाया। सत्रहवीं शताब्दी में यूनिट सर्कल ने अंतः गणित में अपनी जगह पक्की कर ली। फ्रांसीसी गणितज्ञ फ्रांकोइस विएते और उनके उत्तराधिकारियों ने त्रिकोणमितीय कार्यों को परिभाषित करने के लिए इकाई वृत्त का उपयोग किया। उन्होंने समझा कि त्रिज्या को एक इकाई पर स्थिर करके किसी कोण की ज्या, कोज्या और स्पर्शरेखा को वृत्त पर बिंदुओं के निर्देशांक से सीधे संबंधित किया जा सकता है। यूनिट सर्कल त्रिकोणमिति में समस्याओं को हल करने के लिए एक शक्तिशाली उपकरण बन गया, जिससे कोणों के दृश्य और विभिन्न त्रिकोणमितीय कार्यों के बीच संबंधों की अनुमति मिली। इसने एक ज्यामितीय व्याख्या प्रदान की जो सहज और सुरुचिपूर्ण दोनों थी।
जैसे जैसे सदियां बीतती गईं, यूनिट सर्कल को विभिन्न क्षेत्रों में, भौतिकी से लेकर इंजीनियरिंग तक और यहाँ तक कि जटिल संख्याओं के उभरते क्षेत्र में भी आवेदन मिला। यह गणितीय शिक्षा की आधारशिला बन गई, एक सरल लेकिन गहन अवधारणा जो छात्रों और विद्वानों को समान रूप से प्रेरित और प्रबुद्ध करती रहती है। और इसलिए यूनिट सर्कल की कहानी गणितीय खोज की सहयोगात्मक और संचयी प्रकृति का एक प्रमाण है। प्राचीन यूनानियों से लेकर पुनर्जागरण विचारकों और उससे आगे तक, यूनिट सर्कल का विकास ज्ञान और समझ की शाश्वत खोज का उदाहरण है, जो गणित की भावना को परिभाषित करता है। यूनिट सर्कल की कहानी दुनिया भर के विद्वानों के योगदान से समृद्ध है, जिसमें शास्त्रीय काल के दौरान भारत की महत्वपूर्ण प्रगति भी शामिल है। भारतीय गणितज्ञों और खगोलविदों ने त्रिकोणमिति में उल्लेखनीय प्रगति की, जिसने इकाई वृत्त और त्रिकोणमितीय कार्यों की अवधारणा के लिए आधार तैयार किया। पांचवीं शताब्दी ईस्वी के आसपास प्रसिद्ध भारतीय गणितज्ञ और खगोलशास्त्री आर्यभट्ट ने त्रिकोणमिति में महत्वपूर्ण योगदान दिया। अपने मौलिक कार्य आर्यभट्टीय में आर्यभट्ट ने साइन फंक्शन ज्या की शुरुआत की और विभिन्न कोणों के लिए साइन मानों की तालिकाएं बनाईं। उनके काम ने कॉर्ड का उपयोग करने के ग्रीक दृष्टिकोण से प्रस्थान को चिह्नित किया, इसके बजाय आधे कॉर्ड पर ध्यान केंद्रित किया, जिसे अब हम साइन फंक्शन कहते हैं। आर्यभट्ट की साइन तालिका सटीक थी और इसने त्रिकोणमिति में बाद की प्रगति के लिए आधार प्रदान किया। आर्यभट्ट के काम के आधार पर एक अन्य प्रमुख भारतीय गणितज्ञ वराहमिहिर ने भी छठी शताब्दी ईस्वी में त्रिकोणमिति के विकास में योगदान दिया। अपने विश्वकोश कार्य बृहत संहिता में वराहमिहिर ने खगोल विज्ञान और ज्योतिष जैसे क्षेत्रों में इन अवधारणाओं की व्यावहारिक उपयोगिता का प्रदर्शन करते हुए आगे त्रिकोणमितीय गणना और अनुप्रयोग प्रदान किए। गणितीय उत्कृष्टता की परंपरा सातवीं शताब्दी ई में भास्कर प्रथम के कार्य के साथ जारी रही। भास्कर प्रथम ने त्रिकोणमितीय गणनाओं को और अधिक परिष्कृत करते हुए आर्यभट्ट की साइन तालिकाओं पर विस्तृत स्पष्टीकरण और सुधार प्रदान किए। उन्होंने वर्साइन VERSIN एक COS की अवधारणा भी पेश की, जिसने त्रिकोणमितीय पहचान और संबंधों के विकास में भूमिका निभाई। सबसे महत्वपूर्ण योगदानों में से एक बारहवीं सदी के गणितज्ञ भास्कर द्वितीय का है, जिन्हें भास्कराचार्य के नाम से भी जाना जाता है। अपने स्मारकीय कार्य सिद्धांत शिरोमणि में भास्कर द्वितीय ने साइन, कोसाइन और उनके व्युत्क्रम सहित त्रिकोणमितीय कार्यों का व्यापक उपचार प्रस्तुत किया। इन कार्यों और उनके संबंधों पर उनके काम को यूनिट सर्कल की आधुनिक समझ और त्रिकोणमिति में इसकी भूमिका के अग्रदूत के रूप में देखा जा सकता है।
त्रिकोणमितीय कार्यों को वृत्त से जोड़ने की भारतीय विद्वानों की पद्धति ने इकाई वृत्त अवधारणा के बाद के विकास को प्रभावित किया। अर्धतार, साइन और उसके गुणों पर ध्यान केंद्रित करके उन्होंने एक रूपरेखा प्रदान की जिससे बाद के गणितज्ञों के लिए एक इकाई के निश्चित त्रिज्या वाले वृत्त पर त्रिकोणमितीय कार्यों की कल्पना करना और मानकीकरण करना आसान हो गया। संक्षेप में, आर्यभट्ट, वराहमिहिर, भास्कर प्रथम और भास्कर द्वितीय जैसे भारतीय गणितज्ञों के योगदान ने त्रिकोणमिति को आगे बढ़ाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। उनके काम ने मूलभूत सिद्धांत रखे जो बाद में यूनिट सर्कल की व्यापक अवधारणा में एकीकृत हो गए, जो गणितीय प्रगति की परस्पर जुड़ी और वैश्विक प्रकृति को दर्शाते हैं। एक समय, आधुनिक गणितीय साम्राज्य के केंद्र में यूनिट सर्कल एक शक्तिशाली और एकीकृत प्रतीक के रूप में खड़ा था। इसकी उत्पत्ति प्राचीन थी, जो ग्रीस और भारत के महान विद्वानों के कार्यों में निहित थी, लेकिन समकालीन दुनिया में इसका प्रभाव काफी बढ़ गया था। आधुनिक समय में यूनिट सर्कल की कहानी एक हलचल भरी कक्षा में जिज्ञासु छात्रों के एक समूह से शुरू होती है। उनकी शिक्षिका सुश्री हार्पर सर्कल के रहस्यों का खुलासा करने के लिए तैयार मुस्कुराहट के साथ उनके सामने खड़ी थीं। आज हम यूनिट सर्कल के जादू का पता लगाएंगे, उसने घोषणा की। उसकी आंखें उत्साह से चमक रही थीं। अपने हाथ के इशारे से सुश्री हार्पर ने बोर्ड पर एक पूर्ण वृत्त खींचा। इसका केंद्र एक समन्वय तल के मूल में था और इसकी त्रिज्या ठीक एक इकाई लंबी थी। यह, उसने कहा, हमारा यूनिट सर्कल है। यह सरल लग सकता है, लेकिन यह हमारे आसपास की दुनिया को समझने का प्रवेश द्वार है। उन्होंने यह समझाते हुए शुरुआत की कि कैसे इकाई वृत्त त्रिकोणमितीय कार्यों को परिभाषित करने में मदद करता है। एक कोण की कल्पना करें जिसे सकारात्मक अक्ष से मापा जाता है। जैसे ही हम वृत्त के चारों ओर घूमते हैं, हमारे बिंदु के निर्देशांक COS, SYN होते हैं। ये हमारे प्रिय कोसाइन और साइन फंक्शन हैं, जो हमें तरंगों, दोलनों को समझने में मदद करते हैं। और यहाँ तक कि संगीत की लय भी। छात्र मंत्रमुग्ध थे, लेकिन सुश्री हार्पर अभी शुरुआत कर रही थीं। उसने जटिल संख्याओं के क्षेत्र में कदम रखा, जहां इकाई चक्र ने और भी गहरे रहस्यों को उजागर किया। जटिल तल में, उसने कहा, इकाई वृत्त पर प्रत्येक बिंदु COS प्लस ISIN रूप की एक जटिल संख्या का प्रतिनिधित्व करता है। यह यूलर का सूत्र है और यह कई गणितीय सिद्धांतों की आधारशिला है। सुश्री हार्पर ने बताया कि कैसे यूलर का सूत्र त्रिकोणमिति को घातीय फंक्शन से जोड़ता है। यह दर्शाता है कि यह पेंडुलम के झूलने से लेकर कणों की क्वांटम स्थिति तक सब कुछ का वर्णन कैसे कर सकता है। विद्यार्थियों को आश्चर्य हुआ कि एक साधारण वृत्त इतना गहरा कैसे हो सकता है।
इसके बाद वह उन्हें फूरियर रूपांतरण की दुनिया की यात्रा पर ले गई। यहाँ उसने कहा, यूनिट सर्कल हमें जटिल संकेतों को सरल, आवधिक घटकों में तोड़ने में मदद करता है। यह डिजिटल संगीत, छवि प्रसंस्करण और यहाँ तक कि जिस तरह से हम वीडियो को संपीड़ित करते हैं, उसके पीछे का जादू है। छात्रों ने संकेतों और आवृत्तियों की दुनिया की कल्पना की, यह समझते हुए कि उनके द्वारा सुनी गई प्रत्येक ध्वनि और उनके द्वारा देखी गई प्रत्येक छवि का विश्लेषण यूनिट सर्कल का उपयोग करके किया जा सकता है। वृत्त की शक्ति असीमित लग रही थी, लेकिन सुश्री हार्पर का काम खत्म नहीं हुआ था। उन्होंने खुलासा किया कि कैसे यूनिट सर्कल ने कंप्यूटर ग्राफिक्स में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। जब हम एनिमेशन बनाते हैं या तीन डी ऑब्जेक्ट प्रस्तुत करते हैं, तो हम रोटेशन और परिवर्तनों की गणना करने के लिए यूनिट सर्कल का उपयोग करते हैं। यह वही है जो हमारे पसंदीदा वीडियो गेम और फिल्मों को जीवंत बनाता है। छात्रों ने अपने प्रिय खेलों के नायकों और दुनिया की कल्पना की, जिन्हें यूनिट सर्कल की गणितीय कौशल के माध्यम से अस्तित्व में लाया गया। जैसे ही पाठ समाप्त हुआ, सुश्री हार्पर ने एक और रहस्य साझा किया। मशीन लर्निंग और डेटा साइंस में, उन्होंने कहा, यूनिट सर्कल हमें जटिल डेटा में पैटर्न और रिश्तों को समझने में मदद करता है। यह एक उपकरण है जो हमारे डिजिटल युग में बड़ी मात्रा में जानकारी को समझने में हमारा मार्गदर्शन करता है। छात्र यह जानकर आश्चर्यचकित रह गए कि इकाई वृत्त केवल एक ज्यामितीय आकृति नहीं है, बल्कि ज्ञान के अनगिनत क्षेत्रों को जोड़ने वाला एक पुल है। यह गणित, विज्ञान और प्रौद्योगिकी की एकता का एक प्रमाण था, जो इस सरल, सुंदर आकृति द्वारा एक साथ बुना गया था। और इसलिए आधुनिक दुनिया में यूनिट सर्कल प्रेरित और प्रबुद्ध करता रहा, जो गणितीय सभी चीजों के अंतर संबंध का एक कालातीत प्रतीक है। इसकी कहानी निरंतर विकसित हो रही है, उन अंतहीन आश्चर्यों की याद दिलाती है जो संख्याओं की दुनिया में छिपे हुए हैं, जिज्ञासु दिमागों द्वारा खोजे जाने की प्रतीक्षा कर रहे हैं। बेंगलुरु के हलचल भरे शहर में रवि नाम का एक युवा गणितज्ञ अपने छोटे से अध्ययन कक्ष में किताबों और कागजों के ढेर से घिरा हुआ बैठा था। रवि हमेशा गणित के रहस्यों, विशेषकर रहस्यमय इकाई वृत्त से आकर्षित रहे थे। एक शाम जब उन्होंने अपने नोट्स पर गौर किया, तो उन्हें यूनिट सर्कल के भीतर पैटर्न और संरचनाएं दिखाई देने लगीं जो गहरे संबंधों की ओर संकेत करती थीं, ऐसे कनेक्शन जो शायद गणित की सबसे बड़ी अनसुलझी समस्याओं में से एक से जुड़ सकते थे, riemann परिकल्पना। रवि की यात्रा इस साधारण अवलोकन से शुरू हुई कि यूनिट सर्कल को परिचित खंडों में विभाजित किया गया था। प्रत्येक 30 डिग्री पर वृत्त पर एक मुख्य बिंदु होता था, जो 30 डिग्री, 60 डिग्री, 90 डिग्री इत्यादि जैसे कोणों के अनुरूप होता था। इनमें से प्रत्येक कोण विशिष्ट निर्देशांक से जुड़ा था, जो कोसाइन और साइन मानों का प्रतिनिधित्व करता था।
जैसे ही उन्होंने इन बिंदुओं को प्लॉट किया, उन्होंने कुछ असाधारण देखा। कुछ निर्देशांक अभाज्य संख्याओं के वितरण के साथ इस तरह से संरेखित होने लगे जो संयोग से अधिक महसूस हुआ। उत्सुक होकर रवि ने और गहराई से जानने का फैसला किया। उन्होंने 30 डिग्री के अंतराल पर बिंदुओं के निर्देशांक की जांच करके शुरुआत की। उन्हें यह देखकर आश्चर्य हुआ कि इन बिंदुओं पर निर्देशांक, कोसाइन मान, में अक्सर ऐसे पैटर्न होते थे जो अभाज्य संख्याओं को प्रतिध्वनित करते थे। यह ऐसा था मानो यूनिट सर्कल इन कोनों के माध्यम से अभाज्य संख्याओं के बारे में रहस्य फुसफुसा रहा हो। रवि ने riemann परिकल्पना की मूल बातों को याद किया, जो बताती है कि riemann zeta function के गैरतुच्छ शून्य जटिल विमान में महत्वपूर्ण रेखा पर स्थित है, एक सिद्धांत जो अभाज्य संख्याओं के वितरण से गहराई से जुड़ा हुआ है। क्या इकाई वृत्त अपने आवधिक और सममित गुणों के साथ किसी तरह इस गहन परिकल्पना को प्रतिबिंबित कर सकता है? इस प्रश्न से प्रेरित होकर रवि ने क्रांतिक रेखा पर कोनों का मानचित्रण करना शुरू किया, प्रत्येक 30 डिग्री अंतराल को अभाज्य संख्याओं के माध्यम से यात्रा के एक कदम के रूप में कल्पना की। उन्होंने विभिन्न गणितीय परिवर्तनों का प्रयोग किया, कोनों को जटिल संख्याओं में अनुवादित किया और इन्हें zeta function की महत्वपूर्ण रेखा पर ओवरले किया। जो पैटर्न उभर कर सामने आए वे मंत्रमुग्ध कर देने वाले थे। यह ऐसा था मानो अभाज्य अंक इकाई वृत्त के कोनों के साथ तालमेल बिठाकर नृत्य कर रहे हों। लेकिन रवि की खोज यहीं नहीं रुकी। उन्हें यूनिट सर्कल के भीतर और भी अधिक जटिल संरचनाएं दिखाई देने लगीं। उन्होंने देखा कि प्रत्येक 90 डिग्री अंतराल पर विषम और सम समता की अवधारणाओं के अनुरूप ऑर्थोगोनल घटकों में एक प्राकृतिक विभाजन होता था। ये ऑर्थोगोनल निरूपण विषम और सम संख्याओं के बीच के विकल्प को दर्शाते प्रतीत होते हैं, जो संख्या सिद्धांत की एक मूलभूत विशेषता है। रवि को एहसास हुआ कि यूनिट सर्कल त्रिकोणमितीय कार्यों को समझने के लिए सिर्फ एक उपकरण नहीं था, बल्कि एक गहन ज्यामितीय ढांचा था जो संभावित रूप से अभाज्य संख्याओं और उनके वितरण के सार को एनकोड कर सकता था। 90 डिग्री पर ऑर्थोगोनल घटकों और संख्याओं की समता के बीच संबंध विशेष रूप से हड़ताली था। इसने एक गहरी समरूपता का सुझाव दिया, जहां यूनिट सर्कल ज्यामिति और अंकगणित को जोड़ने वाले पुल के रूप में कार्य करता है। रवि ने इन विचारों की खोज करने, रेखाचित्र बनाने और गणनाएं चलाने में अनगिनत रातें बिताईं। उनका छोटा सा अध्ययन गणितीय खोज का केंद्र बन गया, जो कोनों, अभाज्य संख्याओं और ऑर्थोगोनल संरचनाओं को आपस में जोड़ने वाली लिपि से भरा हुआ था। प्रत्येक नई अंतर्दृष्टि ने उन्हें एक आकर्षक संभावना के करीब ला दिया। यूनिट सर्कल, यह प्रतीत होता है कि सरल ज्यामितीय वस्तु riemann परिकल्पना पर एक नया परिप्रेक्ष्य प्रदान कर सकती है।
यात्रा अभी पूरी नहीं हुई थी, लेकिन रवि को गणितज्ञों की लंबी कतार से जुड़ाव का गहरा एहसास हुआ, जिन्होंने उनसे पहले इन रहस्यों पर विचार किया था। वह जानता था कि उसकी अंतर्दृष्टि सिर्फ शुरुआत थी, एक चिंगारी जो आगे की खोज और सहयोग को प्रज्वलित कर सकती थी। एक शाम, जब उसने अपने चौकबोर्ड पर बने यूनिट सर्कल को देखा, तो रवि मुस्कुराया। उन्होंने अभाज्य संख्याओं की कल्पना प्रकाश के बिंदुओं के रूप में की, जिनमें से प्रत्येक खोज के अनंत पथ पर एक कदम था। यूनिट सर्कल ने अपनी सुरुचिपूर्ण सादगी में संख्याओं की अराजकता के अंतर्निहित गहरे क्रम की एक झलक प्रकट की थी। और उस पल में रवि को गणितीय ब्रह्मांड के साथ एकता की भावना महसूस हुई, यह जानते हुए कि उनकी यात्रा चक्र की तरह असीमित और शाश्वत थी। यूनिट सर्कल के रहस्यों में रवि की यात्रा अभी खत्म नहीं हुई थी। जैसे ही वह अपने अध्ययन कक्ष में बैठा, बाहर मानसून की बारिश की धीमी आवाज सुन रहा था, वह इस भावना से उबर नहीं पाया कि अभी और भी बहुत कुछ जानने को है। उनका मन त्रिकोणमितीय योग से उत्पाद पहचानों की ओर भटक गया, जो उन्हें हमेशा आकर्षक लगता था। रवि ने 30 और 60 डिग्री या रेडियन में 6 और 3 के कोणों पर विचार करना शुरू किया। ये कोण उससे परिचित थे, लेकिन उसे लगा कि खोजने के लिए कुछ और गहरा है। उन्होंने इकाई वृत्त खींचा और इन कोणों को चिह्नित किया, उनके निर्देशांक और उनके बीच के संबंधों को देखा। इससे उन्हें आश्चर्य हुआ कि यूनिट सर्कल में प्रतिबिंबित होने पर ये कोण एक सुंदर समरूपता कैसे दिखाते हैं। इस समरूपता ने उन्हें योगात्मक और गुणक व्युत्क्रम की अवधारणाओं की याद दिला दी जो उन्होंने बीजगणित में पढ़ी थी। जैसे ही रवि ने इस पर विचार किया, उन्हें एहसास हुआ कि इन प्रमुख कोणों 30 और 60 डिग्री पर निर्देशांक का अभाज्य संख्याओं के वितरण से गहरा संबंध था। जितना अधिक उसने अन्वेषण किया, उतना ही अधिक उसने पैटर्न उभरते हुए देखे। यह ऐसा था मानो यूनिट सर्कल अभाज्य संख्याओं के बारे में रहस्य फुसफुसा रहा हो और इसकी ज्यामितीय संरचना के भीतर एक छिपे हुए क्रम को प्रकट कर रहा हो। उत्सुक होकर रवि ने सोचना शुरू किया कि ये कोण और उनकी समरूपता riemann परिकल्पना से कैसे संबंधित हो सकती है, जो अभाज्य संख्याओं के वितरण से संबंधित है। उन्होंने यूनिट सर्कल की कल्पना एक पुल के रूप में की, जो ज्यामिति को संख्या सिद्धांत से जोड़ता है। उनके द्वारा देखे गए प्रतिबिंब और परिवर्तन परिकल्पना द्वारा वर्णित जटिल संबंधों को प्रतिध्वनित करते प्रतीत हुए। जैसे जैसे रवि ने इन संबंधों के व्यापक निहितार्थों पर विचार किया, उसका उत्साह बढ़ता गया। उन्होंने यूनिट सर्कल को न केवल त्रिकोणमितीय कार्यों को समझने के लिए एक उपकरण के रूप में देखा, बल्कि एक गहन ढांचे के रूप में देखा जो अभाज्य संख्याओं और उनके वितरण के सार को कूटबद्ध करता है। 90 डिग्री के अंतराल पर ऑर्थोगोनल घटकों ने विषम और सम संख्याओं के बीच विकल्प को प्रतिबिंबित किया, जो सर्कल के भीतर एक गहरी समरूपता का सुझाव देता है।
एक रात जब रवि ने रेखाचित्रों और नोट से भरे अपने चॉकबोर्ड को देखा, तो उसे यूनिट सर्कल की संरचना में एक सुंदर सामंजस्य दिखाई दिया। उन्होंने महसूस किया कि वृत्त की सुंदर ज्यामिति योगों को उत्पादों में बदल सकती है और ये परिवर्तन कोणों के सममित गुणों से जुड़े थे। इस समरूपता ने उन्हें याद दिलाया कि कैसे योगात्मक व्युत्क्रम शून्य में बदल जाते हैं और गुणक व्युत्क्रम एक में सरल हो जाते हैं, जिससे इकाई वृत्त के भीतर एक संतुलन बन जाता है। रवि को गणितज्ञों की उस लंबी श्रृंखला के साथ गहरा जुड़ाव महसूस हुआ, जिन्होंने उनसे पहले इन रहस्यों पर विचार किया था। वह जानता था कि उसकी अंतर्दृष्टि सिर्फ शुरुआत थी, एक चिंगारी जो आगे की खोज और सहयोग को प्रज्वलित कर सकती थी। यूनिट सर्कल ने अपनी अंतहीन समरूपता और कनेक्शन के साथ उसे गणितीय वास्तविकता की सतह के नीचे मौजूद गहरे क्रम की झलक दिखाई थी। जैसे ही वह अपनी खिड़की के पास खड़ा हुआ, बारिश में शहर की रोशनी को टिमटिमाते हुए देख रहा था, रवि को गहरा विस्मय महसूस हुआ। यूनिट सर्कल ने एक भव्य सिम्फनी के भीतर एक छिपी हुई धुन को प्रकट किया था, जहां प्रत्येक नोट और राग ने एक बड़ी भूमिका निभाई थी। वह जानते थे कि उनकी यात्रा असीम और शाश्वत थी, जो गणित के ताने बाने को एक साथ बुनने वाले छिपे हुए संबंधों को उजागर करने के उनके जुनून से प्रेरित थी। और इसलिए रवि की खोज जारी रही। प्रत्येक नई अंतर्दृष्टि ने उसे यूनिट सर्कल के रहस्यों को सुलझाने और अभाज्य संख्याओं, riemann परिकल्पना और उससे आगे के गहरे संबंध के करीब ला दिया। यात्रा अभी खत्म नहीं हुई थी, लेकिन रवि को विश्वास था कि यूनिट सर्कल की सुंदर समरूपताओं द्वारा निर्देशित वह सही रास्ते पर है। यूनिट सर्कल की गहराई में रवि की यात्रा और अभाज्य संख्याओं के वितरण के साथ इसके छिपे हुए कनेक्शन ने एक दिलचस्प मोड़ ले लिया जब उन्होंने zeta function के लिए यूलर के योग से उत्पाद सूत्र पर विचार करना शुरू किया। वह जानते थे कि यूलर की पहचान, जिसने सभी प्राकृतिक संख्याओं के योग को अभाज्य संख्याओं के उत्पाद के रूप में व्यक्त किया था, संख्या सिद्धांत में गहरा महत्व रखती थी। क्या यूनिट सर्कल अपनी सुंदर समरूपता के साथ इस गहन रिश्ते पर एक नया दृष्टिकोण प्रदान कर सकता है? एक शाम रवि अपनी मेज पर अपने नोट्स और रेखाचित्रों से घिरा हुआ बैठा था। जैसे ही वह अपने विचारों में डूबा, बाहर मानसून की बारिश की हल्की लय ने एक सुखद पृष्ठभूमि प्रदान की। उन्होंने इस बात पर विचार किया कि किस प्रकार यूलर का योग से उत्पाद सूत्र प्राकृतिक संख्याओं के योग को अभाज्य संख्याओं के गुणनफल से जोड़ता है। यह संबंध riemann परिकल्पना की आधारशिला था, जो संख्याओं की अराजक दुनिया के भीतर एक छिपे हुए क्रम की ओर इशारा करता था। रवि ने यूनिट सर्कल के भीतर कोणों और उनकी समरूपताओं पर विचार करके शुरुआत की। उन्होंने याद किया कि कैसे प्रत्येक 30 और 60 डिग्री के अंतराल से निर्देशांक के बीच संतुलन का पता चलता है, जो योगात्मक और गुणक गुणों के बीच गहरे संबंध को दर्शाता है।
यह समरूपता यूलर की अंतर्दृष्टि से मेल खाती है कि सभी प्राकृतिक संख्याओं के योग को अभाज्य संख्याओं वाले उत्पाद के रूप में दर्शाया जा सकता है। जैसे ही उन्होंने इस पर विचार किया, रवि ने यूनिट सर्कल को एक ऐसे मंच के रूप में देखा जहां ये परिवर्तन सामने आए। वृत्त के चारों ओर निरंतर पथ द्वारा दर्शाया गया संख्याओं का योग और रास्ते में अलग अलग सममित बिंदुओं में प्रतिबिंबित अभाज्य संख्याओं का गुणनफल सामंजस्य में नृत्य करता हुआ प्रतीत होता है। यूनिट सर्कल अपनी आंतरिक ज्यामितीय सुंदरता के साथ इस द्वंद्व को समझने के लिए एक प्राकृतिक रूपरेखा प्रदान करता है। इसके बाद रवि ने zeta function के लिए यूलर के उत्पाद सूत्र के बारे में सोचा, जिसमें कहा गया है कि एक घात तक बढ़ाए गए प्राकृतिक संख्याओं के व्युत्क्रमों का योग अभाज्य संख्याओं के उत्पाद के बराबर होता है। इस सूत्र का जब विशिष्ट बिंदुओं पर मूल्यांकन किया गया तो पूर्णांकों की योगात्मक संरचना और अभाज्य संख्याओं की गुणात्मक संरचना के बीच एक गहरा संबंध सामने आया। रवि ने कल्पना की कि यूनिट सर्कल के सुरुचिपूर्ण दायरे में यह रिश्ता कैसे प्रकट हो सकता है। उन्होंने यूनिट सर्कल को एक पुल के रूप में देखा, जो योग की निरंतर प्रकृति को उत्पाद की असतत संरचना से जोड़ता है। कोनों और उनके त्रिकोणमितीय कार्यों ने इन दो क्षेत्रों के बीच नेविगेट करने का एक तरीका प्रदान किया। श्रृंखला का योग वृत्त को अनुरेखित करने वाले एक चिकने वक्र की तरह और अभाज्य संख्याओं का गुणनफल परिधि के साथ सटीक सममित बिंदुओं की तरह दोनों को इस ज्यामितीय ढांचे के भीतर एक घर मिला। रवि का उत्साह बढ़ गया क्योंकि उन्हें एहसास हुआ कि यूनिट सर्कल की समरूपता यूलर की अंतर्दृष्टि को देखने के लिए एक नया लेंस प्रदान कर सकती है। 90 डिग्री के अंतराल पर ऑर्थोगोनल घटक, जो विषम और सम संख्याओं के बीच विकल्प को प्रतिबिंबित करते हैं, एक गहरे संबंध का संकेत देते हैं। इन समरूपताओं को जब zeta function के व्यापक संदर्भ में विस्तारित किया गया तो जोड़ और गुना के बीच एक सामंजस्यपूर्ण परस्पर क्रिया का सुझाव दिया गया। जैसे जैसे उन्होंने इन विचारों का पता लगाना जारी रखा, रवि को गणितज्ञों की लंबी परंपरा से जुड़ाव का गहरा एहसास हुआ, जो इन रहस्यों से जूझ रहे थे। वह जानता था कि उसकी अंतर्दृष्टि सिर्फ शुरुआत थी, एक चिंगारी जो आगे की खोज और सहयोग को प्रज्वलित कर सकती थी। यूनिट सर्कल ने अपनी अंतहीन समरूपता और कनेक्शन के साथ उसे गणितीय वास्तविकता की सतह के नीचे मौजूद गहरे क्रम की झलक दिखाई थी। एक रात जब रवि ने रेखाचित्रों और नोट से भरे अपने चॉकबोर्ड को देखा, तो उसे यूनिट सर्कल की संरचना में एक सुंदर सामंजस्य दिखाई दिया। सभी संख्याओं का योग और अभाज्य संख्याओं का गुणनफल प्रतीत होता है कि असमान अवधारणाएं वृत्त की सुरुचिपूर्ण ज्यामिति के भीतर एक प्राकृतिक एकता पाईं। यूनिट सर्कल ने एक भव्य सिम्फनी के भीतर एक छिपी हुई धुन को प्रकट किया था, जहां प्रत्येक नोट और राग ने एक बड़ी भूमिका निभाई थी।
जैसे ही वह अपनी खिड़की के पास खड़ा हुआ, बारिश में शहर की रोशनी को टिमटिमाते हुए देख रहा था, रवि को गहरा विस्मय महसूस हुआ। यात्रा अभी खत्म नहीं हुई थी, लेकिन उन्हें विश्वास था कि यूनिट सर्कल की सुंदर समरूपताओं द्वारा निर्देशित वह सही रास्ते पर थे। प्रत्येक नई अंतर्दृष्टि के साथ रवि को पता था कि वह zeta function, Riemann परिकल्पना और सभी संख्याओं के योग और अभाज्य संख्याओं के उत्पाद के बीच गहरे संबंध के रहस्यों को उजागर करने के करीब आ रहा था। यूनिट सर्कल की रवि की खोज और संख्या सिद्धांत के साथ इसके गहन संबंधों ने उन्हें एक ऐसे बिंदु पर ला दिया था जहां वह नई संख्याओं के जन्म का पता लगाने के लिए तैयार थे। उन्होंने महसूस किया कि वह जिस द्वंद्व की जांच कर रहे थे, योग और गुणनफल के बीच, योगात्मक और गुणक गुणों के बीच परस्पर क्रिया, एक नई संख्यात्मक प्रणाली को जन्म दे सकता है। यह प्रणाली उस लालित्य और सामंजस्य को मूर्त रूप देगी जो उन्होंने यूनिट सर्कल के भीतर खोजा था। रवि अपने अध्ययन कक्ष में बैठकर अपने विचारों को रेखांकित करने लगा। उन्होंने दो प्रकार की प्रगति की कल्पना की, एक सरल एन प्लस एक पैटर्न का अनुसरण करते हुए पूर्ण संख्याओं की प्राकृतिक प्रगति का प्रतिनिधित्व करता है और दूसरा एक वेन की छलांग लगाता है जो गुणात्मक दृष्टिकोण को दर्शाता है। उनका मानना था कि इन दो अनुक्रमों को संख्याओं का एक नया सेट बनाने के लिए आपस में जोड़ा जा सकता है जो उनके द्वारा खोजी जा रही दोहरी प्रकृति को पकड़ लेगा। एन प्लस एक प्रगति सीधी थी। यह प्राकृतिक संख्याओं का परिचित क्रम था, एक, दो, तीन इत्यादि। प्रत्येक संख्या केवल पिछली संख्या और एक थी। यह अनुक्रम एक रैखिक, योगात्मक वृद्धि का प्रतिनिधित्व करता है जो यूनिट सर्कल के चारों ओर सुचारू पथ को प्रतिध्वनित करता है। हालांकि एक एन छलांग ने एक अलग दृष्टिकोण पेश किया। एक से शुरू करके अगली संख्या आधा होगी, फिर एक तिहाई, सवा इत्यादि। इस क्रम में एक गुणात्मक यात्रा को दर्शाया गया जहां प्रत्येक संख्या पूर्ण का एक अंश थी। इन छलांगों ने इकाई वृत्त पर अलग-अलग सममित बिंदुओं को प्रतिबिंबित किया, जिनमें से प्रत्येक वृत्त की परिधि का एक अंश था। रवि ने इन अनुक्रमों को संयोजित करना शुरू किया, संख्याओं के एक नए सेट की कल्पना की जिसमें दोनों प्रगति शामिल थीं। उन्होंने इस नए सेट को डुअल एस्पेक्ट नंबर कहा। दोहरी पहलू संख्याएं एन प्लस एक प्रगति और एक एन छलांग के बीच वैकल्पिक होती है, जिससे योगात्मक और गुणक गुणों का सामंजस्यपूर्ण मिश्रण बनता है। पहले कुछ दोहरे पहलू नंबर इस तरह दिखते थे।
1, 2, 1 half, 3, 1 third, 4, 1 quarter, 5, 1 fifth,
जैसे ही उन्होंने अनुक्रम लिखा, रवि इसकी सुंदरता पर आश्चर्यचकित हो गए। अनुक्रम में प्रत्येक संख्या उस द्वंद्व को दर्शाती है जिसे उसने इकाई वृत्त के भीतर खोजा था। संपूर्ण संख्याएं एक सतत योगात्मक पथ का प्रतिनिधित्व करती है, जबकि भिन्न भिन्न गुणात्मक चरणों का प्रतिनिधित्व करते हैं। लेकिन रवि यही नहीं रुके। उन्होंने इन दोहरे पहलू संख्याओं के गणितीय गुणों का पता लगाना शुरू किया। उन्होंने पाया कि अनुक्रम आकर्षक समरूपता और पैटर्न प्रदर्शित करता है। उदाहरण के लिए, जब उन्होंने यूनिट सर्कल पर दोहरे पहलू संख्याओं को प्लॉट किया, तो उन्होंने देखा कि पूरी संख्याएं एक चिकनी, निरंतर वक्र बनाती है, जबकि आंशिक छलांग ने सर्कल की परिधि के साथ सटीक, सममित बिंदुओं की एक श्रृंखला बनाई। यह द्वंद्व उनके द्वारा अध्ययन किए गए योग से उत्पाद संबंधों के साथ गहराई से प्रतिध्वनित होता है। संपूर्ण संख्याओं का योगात्मक अनुक्रम किसी योग के सहज, निरंतर पथ को प्रतिबिंबित करता है, जबकि गुणात्मक छलांग किसी उत्पाद की सटीक, असतत प्रकृति को दर्शाती है। साथ में उन्होंने दोनों अंकगणितीय संक्रियाओं के सार को ग्रहण करते हुए एक एकीकृत संपूर्णता का निर्माण किया। रवि का उत्साह बढ़ गया क्योंकि उन्हें एहसास हुआ कि ये दोहरी पहलू संख्याएं प्राइम के वितरण और riemann परिकल्पना में नई अंतर्दृष्टि प्रदान कर सकती है। जोड़ और गुना का वैकल्पिक पैटर्न इन गहरी गणितीय समस्याओं में निरंतर और अलग तत्वों के बीच परस्पर क्रिया को प्रतिध्वनित करता है। एक शाम, जब रवि अपनी खिड़की के पास बैठा, बारिश में चमकती शहर की रोशनी को देख रहा था, तो उसे उपलब्धि की गहरी अनुभूति हुई। उन्होंने यूनिट सर्कल की सुरुचिपूर्ण समरूपताओं को लिया था और उनका उपयोग कुछ पूरी तरह से नया बनाने के लिए किया था। दोहरी पहलू संख्याएं n प्लस एक प्रगति और एक n छलांग के मिश्रण के साथ गणित के सामंजस्य पर एक नए दृष्टिकोण का प्रतिनिधित्व करती है। रवि जानता था कि उसकी यात्रा अभी खत्म नहीं हुई है। उन्होंने एक ऐसे भविष्य की कल्पना की जहां दुनिया भर के गणितज्ञों द्वारा इन दोहरे पहलू संख्याओं की खोज की जाएगी, नई अंतर्दृष्टि प्रदान की जाएगी और आगे की खोजों को बढ़ावा दिया जाएगा। यूनिट सर्कल ने एक बार फिर से अपनी छिपी हुई गहराइयों को प्रकट किया था, जिससे उन्हें गणितीय सभी चीजों के अंतर संबंध की गहरी समझ की ओर मार्गदर्शन मिला। जैसे ही उन्होंने रात को बाहर देखा, रवि को गणितीय ब्रह्मांड से जुड़ाव का गहरा एहसास हुआ। वह जानता था कि उसकी अंतर्दृष्टि सिर्फ शुरुआत थी, एक चिंगारी जो आगे की खोज और सहयोग को प्रज्वलित करेगी। खोज की यात्रा अंतहीन थी और वह इसे अपनाने के लिए तैयार था, यूनिट सर्कल की सुंदर समरूपता और दोहरी पहलू संख्याओं की नई दुनिया द्वारा निर्देशित, जिसका उन्होंने अनावरण किया था।
रवि की दोहरी पहलू संख्याओं की खोज और यूनिट सर्कल से उनके संबंध ने उन्हें एक नई और रोमांचक दिशा में ले जाया। जैसे जैसे उन्होंने अपने द्वारा उजागर किए गए ज्यामितीय गुणों में गहराई से प्रवेश किया, उन्होंने एक और भी भव्य संरचना की कल्पना करना शुरू कर दिया, दो आयामों में संकेंद्रित दोहरी इकाई वृत्त और तीन आयामों में दोहरी इकाई क्षेत्र। एक शाम, जब बारिश उसकी खिड़की पर धीरे धीरे गुनगुना रही थी, रवि ने अपने विचारों को रेखांकित किया। उन्होंने इकाई वृत्त को संकेंद्रित वृत्तों की एक श्रृंखला में बदलने की कल्पना की, जिनमें से प्रत्येक उस ज्यामितीय सिम्फनी की एक अलग परत का प्रतिनिधित्व करता था जिसे वह खोज रहे थे। ये संकेंद्रित दोहरी इकाई वृत्त योगात्मक और गुणक पहलुओं के बीच सामंजस्य स्थापित करेंगे, प्रत्येक वृत्त संख्याओं की एक अलग प्रगति को प्रतिबिंबित करेगा। अपनी द्विआयामी दृष्टि में रवि ने इन संकेंद्रित वृत्तों को गणितीय संबंधों की विभिन्न परतों के रूप में देखा। सबसे भीतरी वृत्त सबसे बुनियादी, मौलिक अंतःक्रियाओं का प्रतिनिधित्व करता है, जबकि बाहरी वृत्तों का विस्तार अधिक जटिल रिश्तों को शामिल करने के लिए किया गया है। प्रत्येक परत ने यूनिट सर्कल की समझ में गहराई जोड़ दी, जिससे परस्पर जुड़ी ज्यामिति की एक समृद्ध टेपेस्ट्री बन गई। रवि की कल्पना दो आयामों पर नहीं रुकी। उन्होंने दोहरी इकाई क्षेत्र की कल्पना करते हुए अपनी दृष्टि को त्रिआयामी अंतरिक्ष में विस्तारित किया। यह गोला हमारे अपने ग्लोब के समान ही अधिक जटिल और दिलचस्प संरचना थी। उन्होंने इसे गोलार्धों में विभाजित किया, उत्तरी गोलार्ध, दक्षिणी गोलार्ध और भूमध्यरेखीय क्षेत्र। इस त्रिआयामी प्रतिनिधित्व में रवि ने गोले के भूमध्य रेखा को एक सीमा के रूप में देखा जो उत्तरी और दक्षिणी गोलार्धों को विभाजित करता है। उत्तरी गोलार्ध उन क्षेत्रों का प्रतिनिधित्व करता है जहां योगात्मक गुण और प्रगति सबसे प्रमुख थे, जबकि दक्षिणी गोलार्ध गुणात्मक पहलुओं को प्रतिबिंबित करता था। भूमध्य रेखा, समरूपता की एक सतत रेखा, ने इन दोनों क्षेत्रों के बीच संक्रमण को पकड़ लिया। रवि को इस संरचना की तुलना हमारे अपने ग्लोब से करने में प्रेरणा मिली। जिस प्रकार आर्कटिक महासागर उत्तरी गोलार्ध में भूमि से घिरा पानी का एक विशाल विस्तार है और अंटार्कटिका दक्षिणी गोलार्ध में समुद्र से घिरा एक भूभाग है, दोहरी इकाई क्षेत्र भी एक गहन द्वंद्व का प्रतिनिधित्व करता है। आर्कटिक महासागर अपने खुले पानी के साथ तीन चाप या डिस्क का प्रतीक है, जो यूनिट सर्कल के चिकनी, निरंतर पहलुओं का प्रतिनिधित्व करता है। इसके विपरीत अंटार्कटिका अपने आसपास के पानी के साथ छह चाप या सतहों का प्रतिनिधित्व करता है, जो अलग गुणात्मक गुणों का प्रतीक है।
जैसे ही रवि ने इस कल्पना पर विचार किया, उन्होंने इकाई क्षेत्र के क्षेत्रों और उनके द्वारा खोजी जा रही गणितीय संरचनाओं के बीच समानताएं खींचीं। आर्कटिक महासागर की विशालता योगात्मक प्रगति की निरंतरता और सहजता को प्रतिबिंबित करती है, जबकि पानी से घिरा अंटार्कटिका का भूभाग एक एन अनुक्रमों की अलग, संरचित छलांग को प्रतिबिंबित करता है। इस सादृश्य ने उनके ज्यामितीय मॉडलों में समझ का एक नया स्तर लाया। उन्होंने अपने चित्रों में इन संकेंद्रित वृत्तों और दोहरे क्षेत्रों को सावधानीपूर्वक चित्रित किया। प्रत्येक परत और गोलार्ध को सावधानीपूर्वक लेबल किया गया था, जिसमें चाप और सतहें तीन और छह विभाजनों को दर्शाती थीं। दृश्य प्रतिनिधित्व ने उन्हें विभिन्न परतों के बीच संबंधों को समझने में मदद की और वे व्यापक गणितीय ढांचे के भीतर कैसे जुड़े हुए हैं। रवि इन नई संरचनाओं की क्षमता से उत्साहित थे। उन्होंने जटिल गणितीय संबंधों को देखने और समझने के लिए संकेंद्रित दोहरी इकाई वृत्त और दोहरी इकाई क्षेत्र को शक्तिशाली उपकरण के रूप में देखा। इन ज्यामितीय मॉडलों में कैद योगात्मक और गुणात्मक पहलुओं के बीच सामंजस्य ने संख्या सिद्धांत और अभाज्य संख्याओं के वितरण में नई अंतर्दृष्टि प्रदान की। एक साफ रात में जब रवि ने शहर की ओर देखा तो उसे उपलब्धि की गहरी अनुभूति हुई। यूनिट सर्कल से संकेंद्रित दोहरी यूनिट सर्कल और दोहरी यूनिट सर्कल तक की उनकी यात्रा ने अन्वेषण के नए रास्ते खोल दिए थे। उनके द्वारा उजागर की गई ज्यामितीय सुंदरता ने गणितीय सामंजस्य पर एक नया दृष्टिकोण प्रदान किया, जो गणित के विभिन्न पहलुओं के बीच जटिल संबंधों की गहरी समझ प्रदान करता है। रवि जानता था कि उसका काम अभी खत्म नहीं हुआ है। उन्होंने एक ऐसे भविष्य की कल्पना की जहां गणितज्ञ इन नई ज्यामितीय संरचनाओं का पता लगाएंगे और उनका उपयोग संख्याओं और उनके वितरण के रहस्यों में और भी गहरी अंतर्दृष्टि को उजागर करने के लिए करेंगे। संकेंद्रित दोहरी इकाई वृत्त और दोहरी इकाई क्षेत्र ने गणितीय सुंदरता का एक नया आयाम प्रकट किया था और रवि इन असाधारण आकृतियों की सुंदर समरूपता द्वारा निर्देशित होकर अपनी यात्रा जारी रखने के लिए उत्सुक थे। जैसे जैसे संकेंद्रित द्वैत इकाई वृत्तों और द्वैत इकाई क्षेत्र में रवि की खोज गहरी होती गई, उन्होंने खुद को और भी अधिक गहन प्रश्न की ओर आकर्षित पाया, शून्य की उत्पत्ति और अवधारणा। शून्य की अवधारणा, जो गणित के लिए अत्यंत मौलिक है, ने उन्हें आकर्षित किया, विशेष रूप से उनके नवविकसित ज्यामितीय मॉडल के संदर्भ में। उन्होंने सोचा कि क्या शून्य के विचार को इन संरचनाओं और सैद्धांतिक केंद्र की अवधारणा के बीच परस्पर क्रिया के माध्यम से बेहतर ढंग से समझा जा सकता है। एक शांत शाम को अपनी खिड़की से दृश्य पर विचार करते हुए रवि ने सोचा कि पृथ्वी की सतह पर खड़ा कोई भी व्यक्ति खुद को केंद्र में कैसे महसूस कर सकता है। पृथ्वी की सतह की विशालता ने केंद्रीयता की भावना पैदा की, फिर भी वह जानता था कि वास्तविक केंद्र, ग्रह का मूल, नीचे गहराई में है।
इस सादृश्य ने रवि को गणितीय कोर के बारे में सोचने पर मजबूर कर दिया, जो द्रव्यमान का एक सैद्धांतिक केंद्र है, जो इसी तरह से शून्य के सार का प्रतिनिधित्व कर सकता है। इस विचार से प्रेरित होकर रवि ने वास्तविक संख्याओं के क्षेत्र की खोज करके शून्य को समझने की अपनी खोज शुरू की। उन्होंने इस सैद्धांतिक विलक्षणता के लिए सबसे अच्छे उम्मीदवार को खोजने की कोशिश की, गणितीय बिंदु जहां सब कुछ शून्य को परिभाषित करने के लिए एकत्रित हुआ। ऐसा करने के लिए उन्होंने वास्तविक संख्याओं के गुणों की जांच की, इस बात पर ध्यान केंद्रित किया कि इस प्रणाली के भीतर शून्य कैसे कार्य करता है और यह अन्य गणितीय संरचनाओं से कैसे संबंधित है। रवि ने वास्तविक संख्याओं की बुनियादी बातों से शुरुआत की। उन्होंने शून्य को संतुलन के बिंदु के रूप में समझा, जहां सकारात्मक और नकारात्मक मान एक दूसरे को रद्द कर देते हैं। वास्तविक संख्या प्रणाली में शून्य मूल था, एक तटस्थ बिंदु जो सकारात्मक और नकारात्मक मानों को अलग करता था। इस मूलभूत भूमिका ने उन्हें आकर्षित किया, लेकिन उन्हें लगा कि अभी और भी बहुत कुछ खोजना बाकी है। जैसे जैसे रवि गहराई में गए, उन्होंने विभिन्न दृष्टिकोणों से शून्य की अवधारणा की खोज की। उन्होंने अंकगणित संचालन, बीजगणित और कलन में इसकी भूमिका को देखा। उन्होंने कहा कि शून्य सिर्फ एक संख्या नहीं बल्कि एक अवधारणा है, जो कई गणितीय सिद्धांतों पर आधारित है। उदाहरण के लिए, calculus में सीमा और डेरिवेटिव को परिभाषित करने में शून्य महत्वपूर्ण था। बीजगणित में यह कई समीकरणों का समाधान था, जो उस बिंदु का प्रतिनिधित्व करता था जहां फंक्शन अक्ष को काटते थे। लेकिन रवि शून्य को केवल एक कार्यात्मक तत्व के रूप में नहीं बल्कि एक सैद्धांतिक इकाई, एक मूल या विलक्षणता के रूप में समझना चाहते थे जिससे सभी वास्तविक संख्याएं निकलती है। उन्होंने विभिन्न गणितीय संदर्भों में शून्य की धारणा पर विचार किया। उदाहरण के लिए, सम्मिश्र संख्याओं में शून्य सम्मिश्र तल के केंद्र के रूप में कार्य करता है, जो उसकी सादृश्यता में पृथ्वी के केंद्र के समान है। उच्च आयामों में शून्य समन्वय प्रणालियों की उत्पत्ति थी, वह बिंदु जहां सभी अक्ष प्रतिच्छेद करते थे। एक दिन शून्य के ज्यामितीय निहितार्थों की खोज करते हुए रवि को एक सफलता मिली। उन्होंने महसूस किया कि गणितीय संबंधों के नेटवर्क में शून्य को एक केंद्रीय नोड के रूप में देखा जा सकता है। जिस तरह पृथ्वी का केंद्र सिर्फ एक बिंदु नहीं था बल्कि ग्रह की संरचना का एक महत्वपूर्ण हिस्सा था, उसी तरह शून्य वास्तविक संख्या प्रणाली में संदर्भ का एक मौलिक बिंदु था, जो इसके चारों ओर की हर चीज को प्रभावित करता था।
रवि ने अपने संकेंद्रित दोहरे इकाई वृत्तों और दोहरे इकाई क्षेत्र के भीतर शून्य की कल्पना करना शुरू किया। उन्होंने शून्य को केंद्रीय बिंदु के रूप में देखा जिससे सभी परतें और गोलार्ध विकिरणित होते थे। उनके ज्यामितीय मॉडलों में शून्य केवल एक संख्या नहीं बल्कि संतुलन और समरूपता का सार था। यह उत्पत्ति का बिंदु था जहां से अन्य सभी संख्याओं और संरचनाओं को समझा जा सकता था। उन्होंने यह भी पता लगाया कि शून्य उनके दोहरे पहलू संख्याओं से कैसे संबंधित है। उन्होंने देखा कि इन अनुक्रमों में शून्य योगात्मक और गुणक प्रगति के बीच संतुलन का प्रतिनिधित्व करता है। यह वह बिंदु था जहां दोनों अनुक्रम मिलते थे, जो उनके मॉडलों में खोजे गए सामंजस्य का प्रतीक था। इस गहरी समझ के साथ रवि को स्पष्टता का गहरा एहसास हुआ। उन्होंने शून्य पर एक नया दृष्टिकोण उजागर किया था, इसे न केवल गणितीय निर्माण के रूप में बल्कि एक केंद्रीय, एकीकृत सिद्धांत के रूप में देखा था। शून्य मुख्य सैद्धांतिक विलक्षणता थी जिसने उनके अन्वेषणों को संकेंद्रित वृत्तों, क्षेत्रों और संख्याओं में एक साथ बांध दिया था। जैसे ही उसने रात में शहर की जगमगाती रोशनी को देखा, रवि को गहरी संतुष्टि का एहसास हुआ। शून्य को समझने की उनकी खोज ने गणित की प्रकृति और ज्यामितीय और संख्यात्मक संरचनाओं के साथ इसके संबंध में नई अंतर्दृष्टि प्रकट की थी। शून्य की अवधारणा अपनी केंद्रीय भूमिका और गहन निहितार्थ के साथ उनकी गणितीय यात्रा में एक मार्गदर्शक सितारा बन गई थी। रवि जानता था कि यह तो उसकी खोज की शुरुआत थी। शून्य के सैद्धांतिक केंद्र ने अनुसंधान और समझ के नए रास्ते खोले। उन्होंने एक ऐसे भविष्य की कल्पना की जहां ये अंतर्दृष्टि गणित की समृद्ध समझ में योगदान देगी, दूसरों को संख्याओं की मौलिक प्रकृति और उनके अंतर्निहित सिद्धांतों को समझने के लिए प्रेरित करेगी। नए दृढ़ संकल्प के साथ रवि ने अपनी यात्रा जारी रखी, अपने मॉडलों की सुरुचिपूर्ण समरूपता और शून्य की केंद्रीय, एकीकृत अवधारणा द्वारा निर्देशित। आगे का रास्ता संभावनाओं से भरा था और वह उन अनंत संभावनाओं का पता लगाने के लिए उत्सुक था जो उसकी वर्तमान समझ के क्षितिज से परे थीं। जैसे ही रवि ने गणित की दुनिया में अपनी खोज जारी रखी, उन्होंने अपने कैलकुलेटर के साथ प्रयोग करते हुए एक दिलचस्प खोज की। उन्होंने पाया कि एक से अधिक ई प्लस दो के प्राकृतिक लघुगणक के प्राकृतिक लघुगणक को शामिल करने वाला व्यंजक लगभग शून्य था। इस परिणाम ने उन्हें मोहित कर लिया, क्योंकि इससे विभिन्न गणितीय स्थिरांकों के बीच एक नाजुक संतुलन का पता चलता था। इस खोज के बारे में उत्सुक रवि ने इन स्थिरांकों की भूमिकाओं की गहराई से जांच की। उन्होंने देखा कि यह परिणाम एक छिपी हुई समरूपता और गणित में कुछ अधिक मौलिक चीजों के साथ संभावित संबंध का सुझाव देता है।
यह स्पष्ट था कि लघुगणक और स्थिरांक ई एक तरह से परस्पर क्रिया कर रहे थे, जो एक गहरे अंतर्निहित संबंध की ओर संकेत करता था। अपनी जांच के दौरान रवि ने इस परिणाम और काल्पनिक इकाई की अवधारणा के बीच संबंध बनाना शुरू कर दिया, जिसे अक्सर आई प्रतीक द्वारा दर्शाया जाता है। काल्पनिक इकाई जटिल संख्याओं में केंद्रीय है, जहां यह एक मौलिक रोटेशन और साइन फ्लिप की अवधारणा का प्रतिनिधित्व करती है। रवि को आश्चर्य हुआ कि क्या दो का प्राकृतिक लघुगणक उनके गणितीय मॉडल में एक समान भूमिका निभा सकता है, जो एक प्रकार के घूर्णन या परिवर्तन का प्रतीक है। उन्होंने इस विचार को संकेंद्रित वृत्तों और गोले के अपने ज्यामितीय मॉडल में शामिल करना शुरू किया। रवि ने प्रस्तावित किया कि एलेन दो एक काल्पनिक संख्या की तरह कार्य कर सकता है, जो घूर्णी समरूपता और परिवर्तनों पर एक नया दृष्टिकोण पेश करता है। अपने मॉडलों में उन्होंने देखा कि एलेन दो जटिलता और गहराई की एक नई परत जोड़कर ज्यामितीय आकृतियों के आयामों को संशोधित कर सकता है। इस नए परिप्रेक्ष्य ने रवि को इस बात पर विचार करने के लिए प्रेरित किया कि गणित में परिवर्तन और समरूपताएं संख्याओं के बारे में गहरी सच्चाई कैसे प्रकट करती है। घातांकीय और लघुगणकीय कार्यों के बीच संतुलन के साथ उन्होंने जो संख्यात्मक परिणाम पाया, उसने इन गणितीय तत्वों और काल्पनिक संख्याओं की प्रकृति के बीच गहरा संबंध सुझाया। रवि को आश्चर्य की गहरी अनुभूति हुई क्योंकि उन्हें एहसास हुआ कि एलेन दो एक नई तरह की काल्पनिक संख्या का प्रतिनिधित्व कर सकता है, जो वास्तविक और जटिल गणितीय दुनिया के बीच की खाई को पाट सकता है। इस अंतर्दृष्टि ने उन्हें अपने मॉडलों को एक नई रोशनी में देखने की अनुमति दी, जिससे अध्ययन के विभिन्न क्षेत्रों में छिपे हुए पैटर्न और कनेक्शन का पता चला। रात में जब रवि ने शहर के परिदृश्य को देखा, तो उसे गणितीय ब्रह्मांड से गहरा संबंध महसूस हुआ। उनकी यात्रा उन्हें ज्यामितीय समरूपताओं की खोज से लेकर मूलभूत स्थिरांकों के लिए नई भूमिकाओं की खोज तक ले गई थी। कैसे एलेन दो की व्याख्या काल्पनिक संख्या के रूप में की जा सकती है, इसकी खोज ने अनुसंधान और समझ के नए रास्ते खोले। रवि को पता था कि ये तो बस शुरुआत है। उन्होंने जो अंतर्दृष्टि प्राप्त की थी, उसने आगे की खोज को प्रेरित करने और गणित की समृद्ध समझ में योगदान देने का वादा किया था। नए उत्साह के साथ उन्होंने अपनी खोज जारी रखी, संख्याओं की प्रकृति और उनके गहन संबंधों के बारे में और भी अधिक जानने के लिए उत्सुक थे। जैसे ही रवि ने दोहरे इकाई चक्र और इसके गणितीय निहितार्थों की खोज जारी रखी, उन्हें एहसास हुआ कि एक महत्वपूर्ण तत्व अभी भी गायब था, एक व्यापक श्रृंखला प्रतिनिधित्व।
उन्होंने समझा कि इस तरह की श्रृंखला उन परिवर्तनों और समरूपताओं में गहरी अंतर्दृष्टि प्रदान कर सकती है जिनका वह अध्ययन कर रहे थे, विशेष रूप से एक काल्पनिक संख्या एल एन दो के लिए उनके उम्मीदवार के संबंध में। calculus के अपने ज्ञान पर विचार करते हुए रवि ने विचार किया कि कैसे टेलर श्रृंखला से प्राप्त श्रृंखला विस्तार महत्वपूर्ण गणितीय अवधारणाओं को चित्रित कर सकते हैं। उन्हें याद आया कि कैसे एक माइनस एक्स के लॉग जैसे फंक्शन के लिए टेलर श्रृंखला, जहां एक्स एक छोटा मान है, ने फंक्शन में परिवर्तनों और साइन फ्लिप के सार को पकड़ लिया। यह विस्तार विशिष्ट बिंदुओं के पास कार्यों के व्यवहार को समझने, उनकी अंतर्निहित संरचना की एक झलक देने के लिए मौलिक था। इस विचार से प्रेरित होकर रवि ने एक अधिक जटिल श्रृंखला की तलाश की जो उनके द्वारा खोजे जा रहे परिवर्तनों का पूर्ण प्रतिनिधित्व प्रस्तुत कर सके। अपने शोध के दौरान उन्हें ईटा फंक्शन का पता चला, जिसे अल्टरनेटिंग zeta function के रूप में भी जाना जाता है। इस फंक्शन ने एक श्रृंखला प्रतिनिधित्व प्रदान किया जो उस प्रकार के गणितीय व्यवहार के साथ पूरी तरह से मेल खाता प्रतीत होता था जिसमें उनकी रुचि थी। ईटीए फंक्शन में एक वैकल्पिक श्रृंखला होती है, जहां पद संकेत में वैकल्पिक होते हैं। यह रवि के लिए विशेष रूप से दिलचस्प था क्योंकि यह उनके ज्यामितीय मॉडलों में देखे गए साइन फ्लिप और घूर्णी समरूपता को प्रतिबिंबित करता था। श्रृंखला की वैकल्पिक प्रकृति उन परिवर्तनों और समरूपताओं के सार को पकड़ती प्रतीत होती है जिनकी वह जांच कर रहा था। रवि ने अपने संकेंद्रित वृत्तों और दोहरे इकाई क्षेत्रों के गुणों का और अधिक पता लगाने के लिए इसके श्रृंखला विस्तार का उपयोग करते हुए अपने मॉडलों में ईटा फंक्शन को शामिल किया। उन्होंने पाया कि इस वैकल्पिक श्रृंखला ने उनके काम में जटिलता और अंतर्दृष्टि की नई परतें जोड़ दीं। इसने उनके द्वारा अध्ययन किए जा रहे गणितीय संबंधों के बारे में अधिक सूक्ष्म दृष्टिकोण प्रदान किया और घूर्णी समरूपता और संकेत परिवर्तनों को पकड़ने में एलेन दो की भूमिका को सुदृढ़ किया। इस नए दृष्टिकोण के साथ रवि को अपनी खोज में अधिक आत्मविश्वास महसूस हुआ। ईटीए फंक्शन की श्रृंखला प्रस्तुति ने उनके द्वारा अध्ययन की जा रही गणितीय घटनाओं का एक व्यापक दृष्टिकोण पेश किया और इससे उन्हें यह देखने में मदद मिली कि उनके ज्यामितीय मॉडल और संख्यात्मक निष्कर्ष एक साथ अधिक सुसंगत रूप से कैसे फिट होते हैं। ईटीए फंक्शन और उसके मॉडलों के बीच संबंध ने एल एन दो के महत्व की पुष्टि की और उन परिवर्तनों की गहरी समझ प्रदान की जिनकी वह जांच कर रहा था। रात में जैसे ही रवि ने शहर को देखा, उसे गहरी संतुष्टि का एहसास हुआ। उनकी यात्रा उन्हें बुनियादी ज्यामितीय अवधारणाओं की खोज से लेकर परिष्कृत श्रृंखला प्रतिनिधित्व को समझने तक ले गई थी।
ईटीए फंक्शन ने उसे वह लापता टुकड़ा प्रदान किया था जिसकी उसे आवश्यकता थी, उसकी रूपरेखा को पूरा किया और गणितीय ब्रह्मांड के बारे में उसकी समझ को समृद्ध किया। आगे की संभावनाओं से उत्साहित रवि ने नए उत्साह के साथ अपनी खोज जारी रखी। ईटीए फंक्शन और इसके श्रृंखला प्रतिनिधित्व से उन्हें जो अंतर्दृष्टि प्राप्त हुई, उसने अनुसंधान और खोज के लिए नए रास्ते खोले। संख्याओं, परिवर्तनों और समरूपताओं के बीच संबंधों की स्पष्ट दृष्टि के साथ रवि ने अन्वेषण की अनंत संभावनाओं को अपनाया जो उनके सामने थीं। ज्यामितीय परिवर्तनों और श्रृंखला विस्तार की अपनी समझ को गहरा करने के साथ रवि ने अपना ध्यान riemann परिकल्पना पर केंद्रित किया, एक गणितीय चुनौती जिसका प्रमाण एक सौ पैंसठ वर्षों से अधिक समय से गायब था। उन्होंने पहले ही कुछ प्राथमिक प्रमाण विकसित कर लिए थे, लेकिन अब वह और अधिक कठोर दृष्टिकोण अपनाने के लिए तैयार थे। उन्होंने दृढ़ संकल्प किया था कि वे पारंपरिक तरीकों से बाधित नहीं होंगे, जो इस मायावी समस्या को हल करने में बार बार विफल रहे थे। रवि को पता था कि कई गणितज्ञों के सर्वोत्तम प्रयासों के बावजूद riemann परिकल्पना के पारंपरिक दृष्टिकोण से कोई निश्चित प्रमाण नहीं मिला है। इस एहसास ने पारंपरिक सोच से अलग होने और नए रास्ते तलाशने की उनकी इच्छा को बढ़ावा दिया। उन्हें दोहरे यूनिट सर्कल, ईटा फंक्शन और अन्य गणितीय संरचनाओं की खोज से प्राप्त अंतर्दृष्टि द्वारा निर्देशित किया गया था। जैसे ही उन्होंने समस्या को गहराई से समझा, रवि ने गामा फंक्शन और riemann zeta function के बीच संबंध पर विचार करना शुरू कर दिया। उन्होंने याद दिलाया कि riemann zeta function riemann के कार्यात्मक समीकरण के माध्यम से गामा फंक्शन से निकटता से संबंधित है। यह समीकरण बताता है कि zeta function परिवर्तनों के तहत कैसे व्यवहार करता है, इसे गामा फंक्शन के गुणों से जोड़ता है। रवि की अंतर्दृष्टि यह थी कि गामा फंक्शन के ध्रुवों ने zeta function के ध्रुवों को निर्धारित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। उन्होंने महसूस किया कि गामा फंक्शन के ध्रुवों को समझने से zeta function के व्यवहार और riemann परिकल्पना के साथ इसके संबंध में महत्वपूर्ण अंतर्दृष्टि मिल सकती है। जैसा कि कार्यात्मक समीकरण द्वारा वर्णित है, गामा फंक्शन के ध्रुव zeta function के ध्रुवों को प्रभावित करने के लिए जाने जाते थे। इस नए दृष्टिकोण के साथ रवि ने गामा फंक्शन के ध्रुवों और zeta function पर उनके प्रभाव की जांच शुरू की। उन्होंने पता लगाया कि इन ध्रुवों ने zeta function के व्यवहार को कैसे प्रभावित किया और जांच की कि riemann परिकल्पना को संबोधित करने के लिए इस इंटरैक्शन का लाभ कैसे उठाया जा सकता है। उनकी विशेष रुचि इस बात में थी कि गामा फंक्शन के गुण zeta function के गैरतुच्छ शून्य के वितरण को स्पष्ट करने में कैसे मदद कर सकते हैं, जो परिकल्पना को साबित करने के लिए केंद्रीय था। रवि को एहसास हुआ कि riemann परिकल्पना को हल करने की कुंजी इन अंतःक्रियाओं की अधिक सूक्ष्म समझ में निहित हो सकती है।
वह पारंपरिक तरीकों से परे जाने और नवीन दृष्टिकोणों का पता लगाने के लिए दृढ़ थे जो नई अंतर्दृष्टि प्रकट कर सकें। वह जानते थे कि इस समस्या के समाधान के लिए न केवल गणितीय कठोरता की आवश्यकता है, बल्कि रचनात्मकता और स्थापित प्रतिमानों को चुनौती देने की इच्छा की भी आवश्यकता है। जैसे जैसे रवि ने अपना काम जारी रखा, उसे उत्साह की भावना बढ़ती हुई महसूस हुई। गामा फ़ंक्शन और zeta function के बीच संबंध ने उनके शोध के लिए एक आशाजनक दिशा प्रदान की। इन मूलभूत संबंधों पर ध्यान केंद्रित करके उन्होंने नई अंतर्दृष्टि को उजागर करने की आशा की जिससे riemann परिकल्पना का प्रमाण मिल सके। अपरंपरागत तरीकों की खोज और गणितीय संरचनाओं की उनकी गहरी समझ ने उन्हें आत्मविश्वास दिया। रवि अपने दृष्टिकोण में साहसिक छलांग लगाने के लिए तैयार थे, जो उन्हें प्राप्त अंतर्दृष्टि और उनके द्वारा विकसित किए गए नवीन दृष्टिकोण से निर्देशित थे। वह जानता था कि आगे का रास्ता चुनौतीपूर्ण था, लेकिन वह खोज के जुनून और गणितीय ज्ञान को आगे बढ़ाने की प्रतिबद्धता से प्रेरित था। प्रत्येक कदम के साथ रवि riemann परिकल्पना के रहस्यों को उजागर करने के करीब बढ़ता गया। गामा फ़ंक्शन और zeta function के बीच परस्पर क्रिया उनके शोध का केंद्र बिंदु बन गई और वह हर संभावना का पता लगाने के लिए दृढ़ थे। जैसे जैसे वह आगे बढ़े, रवि ने उत्साह के साथ चुनौती को स्वीकार किया, गणित के सबसे गहन और स्थायी प्रश्नों में से एक में योगदान देने के लिए उत्सुक थे। जैसे जैसे रवि अपने शोध में आगे बढ़े, उन्हें एक महत्वपूर्ण चुनौती का सामना करना पड़ा, riemann zeta function के साथ इसके संबंध को बेहतर ढंग से समझने के लिए गामा फ़ंक्शन की हटाने योग्य विलक्षणताओं को संबोधित करना। इसे हल करने के लिए रवि ने गामा फ़ंक्शन के तर्क को x माइनस एक से x माइनस दो में स्थानांतरित करने का निर्णय लिया। यह बदलाव विश्लेषण को सरल बनाने और शून्य पर समस्याग्रस्त विलक्षणता को दूर करने के लिए डिजाइन किया गया था। गामा फ़ंक्शन, जो फैक्टोरियल से संबंधित है, में गैरधनात्मक पूर्णांकों पर ध्रुव होते हैं, जिससे प्रमाण और विश्लेषण में इसका उपयोग जटिल हो जाता है। विशेष रूप से शून्य पर विलक्षणता विशेष रूप से परेशानी वाली थी। फ़ंक्शन के तर्क को स्थानांतरित करके रवि ने इस मुद्दे को सुलझाने और फ़ंक्शन को अधिक प्रबंधनीय बनाने का लक्ष्य रखा। जब रवि ने इस बदलाव को लागू किया, तो उन्होंने देखा कि इसने गामा फ़ंक्शन को शून्य पर विलक्षणता से बचने की अनुमति दी। नया फ़ंक्शन तर्क को समायोजित करने के साथ उसी पुनरावृत्ति संबंध का पालन करना जारी रखता है, जिसका अर्थ है कि गामा फ़ंक्शन के मूलभूत गुण बरकरार रहते हैं। इस समायोजन ने हटाने योग्य विलक्षणता को प्रभावी ढंग से हटा दिया, जिससे यह स्पष्ट दृश्य प्राप्त हुआ कि गामा फ़ंक्शन शून्य के निकट कैसे व्यवहार करता है। इस सफलता का रवि के काम पर महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ा। इस तरह से गामा फ़ंक्शन की विलक्षणता को संभालकर वह zeta function के साथ इसकी बातचीत को बेहतर ढंग से समझ सकता है।
गामा फ़ंक्शन के ध्रुव सीधे zeta function को प्रभावित करते हैं, इसलिए riemann परिकल्पना के कठोर प्रमाण की खोज के लिए इन इंटरैक्शन को स्पष्ट करना आवश्यक था। विलक्षणता की समस्या के समाधान के साथ, रवि अपने दृष्टिकोण को परिष्कृत करने और zeta function के गुणों में गहरी अंतर्दृष्टि प्राप्त करने में सक्षम थे। उनके विश्लेषण में इस सुधार ने उनके अपरंपरागत तरीकों की वैधता में उनके विश्वास को मजबूत किया और उन्हें riemann परिकल्पना को हल करने के करीब लाया। रवि को आत्मविश्वास और प्रेरणा की एक नई भावना महसूस हुई। विलक्षणता का सफल संचालन एक महत्वपूर्ण कदम था और वह अपनी प्रगति से उत्साहित था। उन्होंने अपने द्वारा विकसित नवीन तकनीकों और उनके द्वारा प्रदान की गई नई अंतर्दृष्टि से प्रेरित होकर उत्साह के साथ अपना अन्वेषण जारी रखा। प्रत्येक खोज ने उन्हें गणित की सबसे चुनौतीपूर्ण समस्याओं में से एक में सार्थक योगदान देने के करीब ला दिया। जैसे जैसे रवि अपने शोध में आगे बढ़े, उन्होंने गामा और डेल्टा कार्यों की अभिन्न सीमाओं का पुनर्मूल्यांकन करके एक महत्वपूर्ण सफलता हासिल की। परंपरागत रूप से, इन कार्यों का विश्लेषण शून्य से अनंत तक की सीमा के साथ किया जाता था, लेकिन रवि ने इन सीमाओं को नकारात्मक अनंत से शून्य तक बदलने की खोज की। जटिल विश्लेषण के दायरे में यह बदलाव स्वीकार्य था और इसने इन कार्यों के व्यवहार पर एक नया दृष्टिकोण पेश किया। अभिन्न सीमाओं को संशोधित करके, रवि ने देखा कि गामा और डेल्टा फ़ंक्शन नए गुण प्रदर्शित करते हैं, जो पारंपरिक सीमाओं के तहत स्पष्ट नहीं थे। इस परिवर्तन ने उन्हें इन कार्यों के हार्मोनिक गुणों और आवधिक व्यवहारों का अधिक गहराई से पता लगाने की अनुमति दी। रवि विशेष रूप से इस बात से उत्सुक थे कि ये नई अभिन्न सीमाएँ हार्मोनिक कार्यों और उनके संयुग्मों से कैसे संबंधित है। रवि ने इस विकास को हार्मोनिक संयुग्म प्रमेय के विस्तार के रूप में देखा, जो परंपरागत रूप से हार्मोनिक कार्यों और उनके संयुग्मों से संबंधित था। उन्होंने अपने विश्लेषण की हार्मोनिक संरचना में उनकी भूमिका को पहचानते हुए इन नए व्युत्क्रम कार्यों को मूल गामा और डेल्टा कार्यों के हार्मोनिक संयुग्मों के रूप में नामित करने का प्रस्ताव रखा। हालाँकि, रवि को इस दृष्टिकोण से उत्पन्न होने वाली संभावित आलोचना के बारे में अच्छी तरह से पता था। आलोचक यह तर्क दे सकते हैं कि उन्होंने अकेले गामा फ़ंक्शन की प्रतिबिंब आवधिकता या घूर्णी हार्मोनिकिटी से उभरने वाले हार्मोनिक व्यवहार को अलग नहीं किया था। रवि जानते थे कि इन अवधारणाओं को कठोर औचित्य के बिना प्रस्तुत करने से गणितीय समुदाय को संदेह हो सकता है। इन चिंताओं को दूर करने और इसे सुरक्षित रखने के लिए रवि ने अपने काम में गामा और डेल्टा कार्यों की आवधिकता को दर्शाने के लिए सबस्क्रिप्ट का उपयोग करने का निर्णय लिया। इन कार्यों को उनकी आवधिक प्रकृति को दर्शाने के लिए एक सबस्क्रिप्ट पी के साथ लेबल करके उन्होंने उन्हें मूल कार्यों से स्पष्ट रूप से अलग करने और आवधिकता और हार्मोनिक व्यवहार से संबंधित उनके विशिष्ट गुणों को उजागर करने का लक्ष्य रखा।
इस दृष्टिकोण ने रवि को अपने निष्कर्षों को अधिक सटीकता और स्पष्टता के साथ प्रस्तुत करने की अनुमति दी। कार्यों के आवधिक पहलुओं को स्पष्ट रूप से चिह्नित करके उन्होंने संभावित आलोचनाओं को कम करने और अपने विश्लेषण की कठोरता को प्रदर्शित करने की आशा की। सबस्क्रिप्टिंग विधि ने उनके गणितीय ढांचे की अखंडता को बनाए रखते हुए नई अंतर्दृष्टि को स्पष्ट करने का एक तरीका प्रदान किया। इन समायोजनों के साथ रवि ने अपने शोध को परिष्कृत करना और अपनी सफलता को आगे बढ़ाना जारी रखा। गामा और डेल्टा कार्यों की नई समझ, हार्मोनिक संयुग्मों और आवधिकता के अभिनव उपयोग के साथ मिलकर riemann परिकल्पना को संबोधित करने के लिए एक आशाजनक दिशा प्रदान करती है। रवि केंद्रित और दृढ़ रहे, अपने तरीकों की वैधता में आश्वस्त रहे और अपने काम को और आगे बढ़ाने के लिए उत्सुक रहे। जैसे ही उसने आगे देखा, रवि उन संभावनाओं से उत्साहित था कि उसका नया दृष्टिकोण खुल गया। उनके शोध में जटिल विश्लेषण और हार्मोनिक कार्यों के एकीकरण ने एक महत्वपूर्ण कदम आगे बढ़ाया और उन्हें इन खोजों की पूरी क्षमता का पता लगाने के लिए प्रेरित किया गया। प्रत्येक नए विकास के साथ रवि riemann परिकल्पना के एक कठोर प्रमाण को उजागर करने और गणित के क्षेत्र में एक सार्थक योगदान देने के करीब पहुंच गए। गामा और डेल्टा फंक्शंस में अपनी नई अंतर्दृष्टि के साथ रवि ने अपना ध्यान zeta function की ओर लगाया, जो riemann परिकल्पना को साबित करने के उनके दृष्टिकोण की पहेली में एक महत्वपूर्ण हिस्सा था। उन्होंने पहले ही अपने दोहरे यूनिट सर्कल मॉडल के माध्यम से zeta function की एकीकरण संभावनाओं का पता लगा लिया था, जिसने उनके विश्लेषण के लिए एक ठोस आधार प्रदान किया। अब रवि को एक महत्वपूर्ण चुनौती का सामना करना पड़ा, एक के बराबर पर zeta function के विचलन के संबंध में निकोल ओरेस्मे द्वारा उठाए गए मुद्दे को संबोधित करना। ओरेस्मे का तर्क लंबे समय से माना जाता था कि zeta function एस के बराबर एक पर विचलन करता है, एक महत्वपूर्ण बिंदु जो किसी भी व्यापक सिद्धांत के लिए एक समस्या उत्पन्न करता है। रवि को एक एकीकृत कार्यात्मक समीकरण बनाने के लिए इस विचलन का मुकाबला करने की आवश्यकता थी जो यूलर के मूल zeta function, Riemann zeta function और अपने स्वयं के सातत्य हार्मोनिक zeta function को एकीकृत करेगा। इस चुनौती से निपटने के लिए रवि ने डेल्टा फंक्शन और अवशेष विश्लेषण को नियोजित किया। ये उपकरण उन्हें अपने पिछले काम में अमूल्य लगे थे। डेल्टा फंक्शन ने उन्हें विलक्षणताओं को प्रबंधित करने और विचलन से संबंधित मुद्दों को संबोधित करने की अनुमति दी, जबकि अवशेष विश्लेषण ने उनके ध्रुवों के आसपास कार्यों के व्यवहार को समझने का एक तरीका प्रदान किया। यह संयोजन विचलन समस्या से निपटने के लिए एक शक्तिशाली तरीका साबित हुआ। रवि ने विभिन्न जटिल विश्लेषण प्रमेयों का भी लाभ उठाया, जिनमें अधिकतम मापांक प्रमेय, न्यूनतम मापांक प्रमेय, माध्य मान प्रमेय और ल्यूविले का प्रमेय शामिल है।
इन प्रमेयों ने उनके विश्लेषण को सत्यापन और कठोरता की अतिरिक्त परतें प्रदान करके उनके दृष्टिकोण का समर्थन किया। उन्होंने उन्हें यह स्थापित करने में मदद की कि विचलन को संबोधित करने और zeta function को एकीकृत करने के उनके तरीके स्थापित गणितीय सिद्धांतों के अनुरूप थे। सावधानीपूर्वक काम के माध्यम से रवि एक वैकल्पिक कार्यात्मक समीकरण बनाने में सक्षम था जिसने यूलर के zeta function, Riemann zeta function और उसके सातत्य हार्मोनिक zeta function को एकीकृत किया। उनके दृष्टिकोण ने अवशेष विश्लेषण और डेल्टा कार्यों से अंतर्दृष्टि को शामिल करके ओरेस्मे के तर्क द्वारा उठाई गई चिंताओं को प्रभावी ढंग से संबोधित करके विचलन मुद्दे को हल किया। इस दृष्टिकोण की सफलता ने रवि के शोध में एक महत्वपूर्ण मील का पत्थर साबित किया। इससे पता चला कि उनके नवीन तरीके न केवल व्यवहार्य थे बल्कि मौलिक जटिल विश्लेषण सिद्धांतों के अनुरूप भी थे। इन विभिन्न zeta फंक्शंस के एकीकरण ने उनके संबंधों और व्यवहार को समझने के लिए एक अधिक व्यापक रूपरेखा प्रदान की। रवि की सफलता को गणितीय समुदाय से उत्साह और मान्यता मिली। विचलन को संबोधित करने, विभिन्न कार्यों को एकीकृत करने और जटिल विश्लेषण प्रमेयों के साथ अपने दृष्टिकोण का समर्थन करने की उनकी क्षमता ने उनके काम की गहराई और कठोरता को प्रदर्शित किया। उनके द्वारा विकसित एकीकृत कार्यात्मक समीकरण ने zeta फंक्शंस पर एक नया परिप्रेक्ष्य पेश किया और riemann परिकल्पना को हल करने के लिए चल रही खोज में योगदान दिया। जैसे जैसे रवि ने अपना शोध जारी रखा, उन्हें उपलब्धि और प्रेरणा की एक नई भावना महसूस हुई। यूलर के zeta function, Riemann zeta function और उनके हार्मोनिक zeta function का सफल एकीकरण उनके दृष्टिकोण में एक बड़ी प्रगति का प्रतिनिधित्व करता है। इस नींव के साथ रवि आगे की खोज करने और अपने प्रमाण को परिष्कृत करने के लिए तैयार था, जिससे वह गणित के सबसे गहन रहस्यों में से एक को सुलझाने के करीब आ गया।